Hello students, previous lecture में हम लोगों ने applications of Gauss law complete कर लिया है। आज के लेक्चर में अब हम कुछ प्रॉब्लम डिस्कस करने वाले हैं, जिसमें से फर्स्ट प्रॉब्लम है आपकी determine electric field intensity E at 4, 0, 3 if there is a point charge minus five pi millicoulomb at 4, 0, 0 and a line charge 3 pi millicoulomb per meter along the y axis. तो हम लोगों ने एप्लीकेशन पॉइंट चार्ज वाला भी पढ़ा है और हमने Line Charge वाला भी एप्लीकेशन पढ़ा है। सबके फॉर्मुलेज हैं हमारे पास, तो आपने अगर वो रिवाइज कर लिया है लेक्चर तो आपको फॉर्मुलेज पता होंगे, और नहीं भी रिवाइज किया है तो फॉर्मुलेज यहां मैं लिखते चलूंगा, वैसे आपको रिवाइज करना है, ठीक है। तो अब आप देखो यहां पर अगर हम डिस्कस करते हैं सॉल्यूशन, तो आप देखो आपको ना पॉइंट चार्ज भी गिवन है, Line Charge भी गिवन है। तो आप क्या करो, ई को ब्रेक कर लो दो पार्ट में, EP प्लस EL, मतलब EP जो निकालोगे due to point charge, EL जो निकालोगे ड्यू टू Line Charge, ठीक है। तो यहां पर अब अगर आप देखो, आपको E at 4, 0, 3 निकालना है दोनों के लिए ही, बट जो पॉइंट चार्ज की पोजीशन है वो क्या है आपकी 4, 0, 0 है। तो पहले हम यहां पर EP का कैलकुलेशन करेंगे। तो EP का जो फॉर्मूला है पॉइंट चार्ज का, वो हम लोगों ने कैलकुलेट किया हुआ है। फॉर्मूला क्या होता है आपका, Q upon four pi epsilon R का स्क्वायर इंटू ए आर। वैसे यही फॉर्मूला आपका कुलाम्स लॉ के थ्रू भी आया था। एक्चुअल में पूरा प्रोसेस ही सेम है। कुलाम्स लॉ में ऑलरेडी मैं आपको तीन प्रॉब्लम करा चुका हूं, तो जिनको वो प्रॉब्लम क्लियर है उसको स्किप करो और आगे बढ़ो, डायरेक्टली EL का कैलकुलेशन देखो, ठीक है। सेम कैलकुलेशन मैं करने वाला हूं। तो आप देखो यहां पर आपको कोई मीडियम गिवन नहीं है, तो मैंने हमेशा बोला है जब भी कोई मीडियम गिवन ना हो बाय डिफॉल्ट क्या लेके चलोगे, फ्री स्पेस। तो यहां पर आप लेके चलोगे एप्सिलॉन जीरो। तो यहां पर आंसर क्या होगा देखो, Q, Q की वैल्यू कितनी है हमारी, minus five pi millicoulomb, that means ten की power minus three, four pi epsilon naught. Epsilon naught की वैल्यू हम ना बिल्कुल लास्ट में पुट करेंगे, ठीक है। हमें वैल्यू तो पता ही है eight point eight five four into ten की पावर माइनस ट्वेल्व, वो लास्ट में देख लेंगे। मेन टारगेट किसका होता है, आर स्क्वायर और ए आर का। तो यहां मैं साइड में आपको निकाल के दिखा देता हूं। आप देखो मैंने आपको क्या सिखाया हुआ है कि आप हमेशा यह आइडेंटिफाई किया करो चार्ज किस पॉइंट पर है। तो चार्ज किस पॉइंट पर है, 4, 0, 0, और आपको किस पॉइंट पर कैलकुलेशन करना है Electric field का, पॉइंट P पर, जो कहां पर है 4, 0, 3। मैंने हमेशा क्या बताया, जिस पॉइंट पर कैलकुलेट करना है उस पॉइंट को देखो और जिसपे चार्ज है उस पॉइंट को देखो, तो दिस माइनस दिस आपको परफॉर्म करना है। ये आपको दे देगा यहां पर आर वेक्टर। तो सबसे पहले आप पोजीशन वेक्टर आर वेक्टर निकाल लो, डिस्टेंस वेक्टर निकाल लो। मैंने कुलाम्स लॉ में इसको डी नाम दिया था, कोई फर्क नहीं पड़ता। तो आप देखो आंसर क्या होगा, four minus four zero, zero minus zero zero, three minus zero three. तो आंसर क्या हो जाएगा, थ्री ए जेड। आप देख सकते हो X Y Z X Y Z. तो एक्स के लिए करते तो फोर माइनस फोर जीरो है, वाई के लिए जीरो माइनस जीरो जीरो है, जेड के लिए क्या होगा, थ्री माइनस जीरो थ्री होगा। ठीक है, आपको इस पॉइंट पर कैलकुलेट करना है, इस पॉइंट पर फोर कॉमा जीरो कॉमा थ्री पर, और माइनस फाइव पाई मिली कुलाम आपको किस पॉइंट पर दिया है, फोर कॉमा जीरो कॉमा जीरो पर। ठीक है, तो आपको आर मिल गया। तो अब इसका यूनिट वेक्टर निकालना है हमें, तो उसके लिए हमें क्या चाहिए होगा, पहले मॉड ऑफ आर। हमें पता है मॉड निकालने के लिए क्या करना होता है, under root A X square plus A Y square plus A Z square. आप देखो यहां पर स्मॉल ए एक्स और स्मॉल ए वाई अवेलेबल नहीं है, that means capital A X capital A Y दोनों जीरो हैं। कैपिटल ए जेड कितना है, थ्री, तो अंडर रूट थ्री का स्क्वायर, आंसर क्या हो जाएगा, थ्री आ जाएगा। तो यूनिट वेक्टर निकालने के लिए जो मॉड निकालना होता है उसमें आपकी स्पीड अच्छी खासी होनी चाहिए। उसके बाद आप देखो ए आर यूनिट वेक्टर कितना हो जाएगा, three A Z upon three, यही होता है ना unit vector, R bar upon R. तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, ए जेड आ जाएगा। क्लियर है यहां तक? तो ये हमने कुलाम्स लॉ में तीन बार किया हुआ है, तीन प्रॉब्लम मैंने आपको कराई है। अब आप देखो यहां पर आप ईपी का आंसर लिख लो, क्या हो जाएगा ईपी का आंसर, पाई पाई जो कट रहा है उसको काट दो at least, minus five upon four epsilon naught into ten की power minus three R square मतलब नाइन, ए आर कितना है, ए आर है हमारा ए जेड। ये आंसर आ गया ईपी का, एप्सिलॉन नॉट हम बाद में पुट कर लेंगे। अब आप देखो नेक्स्ट, नेक्स्ट हमारा कैलकुलेशन होगा ई एल का। तो जब आप ई एल कैलकुलेट करने के लिए जाओगे तो आप देखो ई एल को, ई एल के बारे में क्या लिखा है, line charge three pi milli coulomb per metre along the Y axis. अब देखो यहीं पर वो बात आएगी कि जो मैंने आपको ना चीजें सिर्फ तीन लाइन में डेरिवेशन करके नहीं दिखाई है एप्लीकेशन में, मैंने आपको एक एक लाइन का कंसेप्ट समझाया है ना, तो वो कंसेप्ट अब आपकी हेल्प करेगा इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने में। ये प्रॉब्लम चूंकि इतनी बार कर चुके थे इसलिए आसान थी, लेकिन सेकंड प्रॉब्लम में गलती होने की चांसेस बहुत है। ध्यान से अंडरस्टैंड करो। Line charge three pi milli coulomb, इसके लिए हमने एक सिलेंड्रिकल ज्योमेट्री ली थी, आपको याद होगा, और हमने जो आंसर कैलकुलेट किया था वो भी मैं आपके लिए लिख देता हूं। पहले ई एल का आंसर था हम लोगों का rho L upon two pi epsilon naught rho, free space है इसलिए एप्सिलॉन नॉट।
रो क्या होता था? रेडियस होता था, और रो एल क्या होता था? ये Line Charge 3 pi millicoulomb per metre. ये आपको रो एल गिवन है। रो एल कैसे समझोगे? मान लो भूल भी गए, यूनिट ध्यान रखना कुलाम पर मीटर होता है, वही है यूनिट, ठीक है। तो रो एल आपको गिवन है। अब आप समझो रो को यहां पर कैलकुलेट करना और साथ में फिर ए रो निकालना, डायरेक्शन, डायरेक्शन ए रो हमने लिखा था, वो आपके लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपने वो एप्लीकेशन वाला लेक्चर ठीक से समझा है, ठीक है, तो यहां पर अब आप देखो कैसे हम निकालेंगे। देखो होता क्या था कि आपका ये along the Y axis rho L coulomb per metre, ये आपका एक Line Charge है जिसकी Line Charge डेंसिटी कितनी गिवन है आपको, रो एल कुलाम पर मीटर। तो यहां पर अलोंग द वाई एक्सिस आपको गिवन है, ठीक है, हमने शायद जेड एक्सिस के अलोंग लिया था, कोई फर्क नहीं पड़ता, कंसेप्ट इंपॉर्टेंट है। आप देखो यहां पर बोल रहा है कि आपको determine electric field at 4, 0, 3। आपको याद होगा जब मैंने डेरिवेशन कराया था आपको क्या बोला था कि अगर आपको Line Charge गिवन हो और अगर आपको पॉइंट पी पर पॉइंट पी पर Electric field निकालना हो या डी निकालना हो, कैपिटल डी या कैपिटल ई, तो आप एक सिलेंड्रिकल ज्योमेट्री कंसीडर कर लो। तो यहां पर हमने कहीं पर पॉइंट पी लिया था और उसके बाद हमने सिलेंडर बना दिया था। तो पॉइंट पी जो था वो सिलेंडर की लेटरल सरफेस पे था, कर्व्ड सरफेस पे, ठीक है ना। तो यहां पर ये जो डिस्टेंस थी आपकी ये रो थी, ठीक है। अगर वो लेक्चर आपने ध्यान से देखा है तो आपको ये क्लियर होगा, ये डिस्टेंस आपकी रो थी। अब आप समझो मेरी बात को, ये रो क्या है बेसिकली। अब आप भूल जाओ सिलेंडर को, भूल जाओ सब कुछ को, आपके पास स्टैंडर्ड फॉर्मूले वाला क्वेश्चन आया है जिसका फॉर्मूला आपके पास है। अभी इस बात को समझो, फॉर्मूला है, स्टैंडर्ड प्रॉब्लम है, बहुत इजी है। जब आप बात करोगे ना कि कुछ नया आ जाएगा जहां पर फॉर्मूला भी डिराइव करना पड़ेगा, तब डिफिकल्टी होगी, वो भी हम डिस्कस करेंगे लेकिन कुछ टाइम के बाद। अभी अगर हम बात करें थ्री पाई, ये आपको रो एल गिवन है, बस आपको यहां पर रो अचीव करना है। तो रो देखो, सिलेंडर विलेंडर सब कुछ भूल जाओ, रो देखो सीधा सीधा यहां से लेकर यहां तक का डिस्टेंस है, ये समझ में आता है, ये डायरेक्ट आपका डिस्टेंस है। अब आप देखो पॉइंट पी की लोकेशन आपको गिवन है, कितनी गिवन है, फोर कॉमा जीरो कॉमा थ्री। अगर आप ये पॉइंट, ठीक है ना, ये डिस्टेंस है, तो अगर आप ये पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स निकाल लो तो सेम चीज हो जाएगी फिर दो पॉइंट के बीच का डिस्टेंस। समझ में आ रही बात? वहां आर था, यहां रो है, क्लियर हो गया। तो आप देखो फोर कॉमा जीरो कॉमा थ्री, ये तो पी है। अब देखो आपको पता होता है कि आप रो को बिल्कुल ऐसे लेते हो, बिल्कुल स्ट्रेट लाइन। इसका मतलब क्या है, जो ये हाइट है वो ये हाइट है, ये अलोंग द वाई एक्सिस है, ठीक है। तो यहां पर आप समझो इस बात को, Y axis पर, वाई एक्सिस पर एक्स और जेड कितना होता है? एक्स और जेड होता है जीरो और जीरो। ये पॉइंट आपको समझ में आता है? तो ये हो जाएगा जीरो, ये भी हो जाएगा जीरो। एक्स और जेड तो हमें पहले से पता था, वाई एक्सिस है तो ये पॉइंट पे जीरो है, इसका पूरा कोऑर्डिनेट्स ये बस और कुछ नहीं। ठीक है, ये पॉइंट आपको समझ में आ गया अच्छे से। अब आप बताओ कि अगर एक्स और जेड आपका जीरो है वाई एक्सिस पर, तो उसके बाद जैसे मैंने बोला ये हाइट आपकी y है अलोंग द वाई एक्सिस ना, ये लाइन की हाइट आपकी y है, समझ में आ रही बात? तो आप समझो इस बात को कि ये पॉइंट P और ये पॉइंट दोनों ऐसे हैं, ऐसे, मतलब इनकी हाइट दोनों की क्या होनी चाहिए, सेम होनी चाहिए। क्लियर है पॉइंट? ये ऐसे हैं, ये इस तरीके से खड़े हैं, तो ऊपर से यहां से देखो दोनों की हाइट क्या होगी, सेम होगी ना। तो जब दोनों की हाइट सेम है, y हाइट को रिप्रेजेंट कर रहा है, इसका मतलब जो y की वैल्यू यहां होगी वही y की वैल्यू यहां होगी। Y एक्सिस था तो x और z ऑटोमेटिकली जीरो हो गया। ये पॉइंट गिवन है तो यहां से y पता चल गया, तो y कितना है, जीरो है, तो जीरो कॉमा जीरो कॉमा जीरो। तो जीरो कॉमा जीरो कॉमा जीरो ऐसे नहीं सोचना है कि हमारा हमेशा लेकर चलना है, वो इसलिए लेकर चलना है y एक्सिस है तो x और z जीरो है, ये तो तय है। X एक्सिस होगा तो y z जीरो होंगे, वो तय है। लेकिन x और z जीरो तो पहले से पता था, y कैसे डिसाइड किए हैं, इसको देखकर डिसाइड किए हैं। ठीक है, ये कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए। अब पूरा खेल सेम है आपका। अब आप क्या निकाल लोगे जल्दी जल्दी देखो, रो, सबसे पहले आप ना रो वेक्टर निकालो, पोजीशन वेक्टर कितना होगा, मैंने बताया ना जिस पॉइंट पे, तो दिस माइनस दिस, तो फोर माइनस जीरो मतलब four A x, zero minus zero zero, three minus zero मतलब three A z, x y z, x y z. अब फिर आप क्या निकालोगे, मॉड, तो मॉड क्या हो जाएगा, under root four square plus three square. जितना वैल्यू गिवन है ना सबको अंडर रूट में स्क्वायर करके ऐड कर दो एक्स वाई जेड में। ठीक है, तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, रो की वैल्यू फाइव। क्लियर है? तो यहां से अब आपका ए रो कितना हो जाएगा, ए रो हो जाएगा थ्री ए एक्स, एक्चुअल में फोर ए एक्स है आपका, four A x plus three A z divided by five. तो ये आपका ए रो आ गया। ए रो आते ही अब रो भी है और ए रो भी है, तो बचा ही क्या, कुछ भी नहीं। आप देखो ई एल का आंसर क्या हो जाएगा, rho L, rho L, rho L three pi milli coulomb है, तो टेन की पावर माइनस थ्री, टू पाई से डिवाइड, एप्सिलॉन नॉट लास्ट में पुट करेंगे, जैसा मैंने बोला इसमें भी पुट नहीं किया हूं मैं। रो, रो क्या है अब, रो है आपका फाइव, तो रो का रो ही है इस बार, स्क्वायर नहीं है ना, ध्यान रखना, फॉर्मूला तो अलग अलग है, तो यहां पर फाइव पुट कर दोगे। फिर ए रो, ए रो की वैल्यू क्या है, ये है आपकी, कितनी है value, four A x plus three A z divided by five, तो ये फाइव फाइव ट्वेंटी फाइव अब हो जाएगा। तो ये आपका EL आ गया, ये आपका EP आ गया। अब फाइनल टास्क क्या है हमारे पास, दोनों को बस आपको ऐड कर देना है, दैट्स इट। ये क्लियर हुआ? देखो कितना सिमिलर था ये, अगर आप ये दोनों पॉइंट समझ जाते तो। अब हम बस दोनों को ऐड कर देते हैं और फाइनल आंसर लिख देते हैं। तो अब हम यहां पर फाइनल आंसर लिख देते हैं। आप देखो E is equal to EL plus EP, ठीक है। तो EP कितना है आपका, माइनस फाइव इंटू टेन की पावर माइनस थ्री, ये देखो फोर इंटू नाइन, ये कितना हो जाएगा थर्टी सिक्स एप्सिलॉन नॉट, और कितना हो जाएगा आपका ए जेड आ जाएगा। ये पॉइंट समझ में आ गया आपको। इसके अलावा अब अगर हम देखें इसको तो इसमें आपका आंसर कितना आ रहा है, देखो ये आपका पाई और पाई कैंसिल हो जाता और कितना आ जाता आपका थ्री इंटू टेन की पावर माइनस थ्री अपॉन कितना होता हमारा fifty, twenty five into two, fifty आ जाता आपका, और यहां पर कितना हो जाता four A X plus three A Z, ठीक है। तो यहां पर ऑब्वियस सी बात है ए जेड ए जेड वाले टर्म को आप ऐड कर दोगे और एप्सिलॉन नॉट यहां पर भी है आपका, एप्सिलॉन नॉट आप मेंशन कर दो। और देखो एप्सिलॉन नॉट की वैल्यू आपको क्या पुट करनी है यहां पर, 8.854 इंटू टेन की पावर माइनस ट्वेल्व फैरेड पर मीटर, ये वैल्यू आपको पता ही है, तो इसलिए मैंने अभी तक पुट नहीं की थी कि लास्ट में आप लोग पुट करोगे और फाइनल आंसर लिख लोगे खुद से, ठीक है। तो ये आपका कंप्लीट होता है प्रॉब्लम। और सबसे इंपॉर्टेंट क्या था, कंसेप्ट, जो हम लोगों ने स्पेशली ईएल के कैलकुलेशन में देखा, ठीक है। तो ये आपकी प्रॉब्लम यहां पर फिनिश होती है। नाउ प्रॉब्लम नंबर टू, तो आप देखो सेकंड प्रॉब्लम में आपको बेसिकली ना दो शीट यहां पर गिवन है, एक आपको गिवन है x इक्वल टू जीरो पर और एक गिवन है x इक्वल टू फाइव पर। दोनों शीट के लिए आपको सरफेस चार्ज डेंसिटी गिवन है 10 nanocoulomb per metre square and minus ten nanocoulomb per metre square. आपको बोला है फाइंड ई एवरीवेयर। तो बेसिकली शीट चार्ज ये हमने स्टडी कर रखा है, आपको याद होगा एप्लीकेशन है गॉस लॉ का। तो वहां पर अब आपको समझना होगा, यहां पर आपके पास दो शीट हैं, दोनों की अलग अलग पोजीशन है और दोनों के लिए सरफेस चार्ज डेंसिटी आपको गिवन है और आपको बोला है find E everywhere. That means यहां पर ना एक पर्टिकुलर फिक्स क्वेश्चन नहीं है, आपको अलग अलग केसेस बनाकर स्टडी करना होगा। हमेशा इस बात को ध्यान रखो, जो भी EMFT के प्रॉब्लम हम डिस्कस करते हैं ना, हर एक प्रॉब्लम ना बेसिकली अपने आप में एक बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है। तो अगर आप इसको प्रॉब्लम की तरह ना लेके कंसेप्ट की तरह लोगे ना, तो आपको बहुत ज्यादा यूजफुल रहेगा ये सारी की सारी चीजें। तो आप ध्यान से अंडरस्टैंड करो इसको। आप देखो यहां पर अगर मैं साइड व्यू ड्रॉ कर लूं, क्योंकि थ्री डी स्ट्रक्चर शीट, शीट मैंने आपको बोला था ना, एक पेज ले लो एक तरह से, ठीक है। तो पेज अगर इस तरह से रखते हो तो आप इधर और इधर दो सरफेस आपकी इफेक्ट करेंगी, ठीक है। तो अगर मैं ऐसे साइड व्यू बना लूं, तो इस तरीके से एक शीट है आपकी, देखो शीट ऐसी है, ऐसी यहां से भी जा रहा है और यहां से भी जा रहा है। तो एक शीट जो है उसका कितना है 10 nano coulomb per metre square rho S, और ये शीट है कहां पर, x इक्वल टू जीरो पर है। इसके अलावा एक और शीट है, वो है आपकी x इक्वल टू फाइव पर और minus ten nano coulomb per metre square है। इस बात को अब थोड़ा सा और समझो आप, कंसेप्ट। तो देखो हमेशा जैसा मैंने आपको थ्योरी में भी पढ़ाया है शीट चार्ज की, हमेशा जो आपकी लाइंस है ना, फ्लक्स लाइंस, वो आपकी आउटवर्ड होंगी, ये बात आपको ध्यान रखना है। तो यहां पर आपने आउटवर्ड बनाया है, बिल्कुल सही बनाया है। यहां पर आप देखो इसकी वैल्यू है minus ten nano coulomb per metre square. By default तो आउटवर्ड ही बनाना है, लेकिन अगर इस माइनस को आप हटाना चाहते हो तो आप क्या कर सकते हो, इसको प्लस कर दो और आउटवर्ड को इनवर्ट कर दो, मतलब डायरेक्शन चेंज हो जाएगा अगर आप इसका माइनस साइन चेंज करोगे तो। आपके ऊपर है, आप दोनों में से कोई भी प्रोसेस यूज कर सकते हो। अगर आप जो बाय डिफॉल्ट रूल है कि आउटवर्ड ही निकलती है वैसी का वैसी रखना चाहते हो तो आप इस माइनस साइन को मत हटाना, जो वैल्यू है वैसी की वैसी ले लेना। मतलब जो वैल्यू गिवन है ना, अगर वैसी की वैसी लेते हो तो बाय डिफॉल्ट डायरेक्शन जो आउटसाइड है वही रहेगा, चाहे प्लस हो चाहे माइनस हो, उससे मतलब नहीं है। जो गिवन है अगर उसको उल्टा कर रहे हो तब आप डायरेक्शन चेंज करोगे। तो यहां पर मैं क्या कर रहा हूं, जो गिवन है उसको उल्टा कर रहा हूं, मतलब यहां पर मैं ले रहा हूं 10 नैनोकुलाम पर मीटर स्क्वायर, तो जो आउटवर्ड होता है उसकी जगह यहां पर मैं क्या कंसीडर करूंगा फिर इनवर्ड। मतलब कोई ना कोई माइनस आपको एडजस्ट करना पड़ेगा, या तो आप यहां वाला माइनस रहने दो तो आउटवर्ड का आउटवर्ड, या अगर इसको अपोजिट कर रहे हो तो इस माइनस को हटा दो, क्योंकि डायरेक्शन में भी प्लस माइनस ऑटोमेटिकली चेंज होता है, आपको पता ही है, ठीक है। तो अब ध्यान से देखो, ये x इक्वल टू जीरो है, ये x इक्वल टू फाइव है। तो देखो रीजन आपके क्या क्या होंगे, फाइंड ई एवरीवेयर गिवन है ना, तो तीन केस बन जाएंगे। एक केस बनेगा x लेस देन जीरो, एक केस बनेगा zero to x to five, और एक केस बनेगा आपका x ग्रेटर देन फाइव। तो आपको तीन अलग अलग जगह, तीन अलग अलग रीजन में Electric Field की वैल्यू यहां पर अचीव करनी है। ये पॉइंट समझ में आ गया? और इसमें कोई डाउट तो नहीं है ना? कोई भी डाउट होगा पूरे के पूरे क्लियर करना है कमेंट सेक्शन में पोस्ट करके, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। यहां तक क्लियर? अब देखो x लेस देन जीरो की जब आप बात करते हो तो फिर आपको यह समझना होगा कौन कौन सी लाइंस यहां पर आने वाली है इस रीजन में। अब देखो टेक्निकल टर्म में तो हमने बहुत स्टडी करी है, लेकिन अब थोड़ा सिंपल लैंग्वेज में समझते हैं इस क्वेश्चन को। देखो आप जैसे देखो एक शीट है, शीट से आपकी फ्लक्स लाइन निकली, तो आपको ना एक रूल दिमाग में बैठाना है कि जब भी फ्लक्स लाइन आउटवर्ड निकलेगी ना शीट से, तो वो पूरी इन्फिनाइट तक जाएंगी, चाहे बीच में हजारों दीवारें क्यों ना आ जाए, सबको क्रॉस करते हुए पूरी कहां तक जाएंगी, इन्फिनाइट तक जाएंगी, सबको तोड़ देंगी और पूरी कहां तक जाएंगी, इन्फिनाइट तक जाएंगी। ये बस आपके समझने के लिए है, ये पॉइंट ध्यान रखना, ठीक है। और अगर कोई चीज शीट के अंदर आ रही है, जैसे ये केस था, तो वो कहां से आ रही होंगी, इसका मतलब इन्फिनाइट से आ रही होंगी। चाहे अगल बगल में हजार शीट और हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, जब जाएंगी तब भी इन्फिनाइट तक जाएंगी, जब आ रही होंगी तब भी इन्फिनाइट से आ रही होंगी। ये पॉइंट आप ध्यान रखना, फिर कोई गलती नहीं होगी। आप देखो इस रीजन पे ऑब्जर्व करो, x लेस देन जीरो वाले में यहां पर कौन कौन सी लाइन इफेक्ट होंगी आपकी, या कौन कौन सी लाइन इफेक्ट करेंगी। तो आप देखो, एक तो ये वाली लाइन आएंगी आपकी, क्योंकि ये आपकी शीट से निकलेगी तो पूरी कहां तक जाएंगी, इन्फिनाइट तक, मतलब लेफ्ट हैंड साइड मतलब माइनस इन्फिनाइट तक। तो ये वाली लाइन आएगी आपकी, ठीक है। और कौन सी लाइन आएगी, आप देखो ये वाली, क्यों आप समझो, ये आपकी शीट में आ रही है तो कहां से आ रही होंगी, इन्फिनाइट से आ रही होंगी। मैंने क्या बोला, बीच में रास्ते में हजारों और शीट आ जाए, सबको क्रॉस करते हुए आ जाएगी, या जब इन्फिनाइट तक जा रही होगी तो हजारों शीट आ जाए, सबको क्रॉस करते हुए चले जाएगी। तो यहां पर देखो ये लाइन जो है वो इधर से आ रही है, मतलब वो इन्फिनाइट से आ रही होगी, माइनस इन्फिनाइट से। तो जब माइनस इन्फिनाइट से आ रही होंगी तो इस रीजन में भी रहेंगी ना, ये वाले रीजन में, ठीक है। तो ये आप ना ऐसे दिमाग में रख लो, वन टू थ्री फोर, ठीक है, चारों लाइन के नाम रख लो। तो फर्स्ट लाइन और थर्ड लाइन ये होंगी, सेकंड और फोर्थ क्यों नहीं होंगी ये भी डिस्कस कर लेते हैं। देखो मैंने क्या बोला, जब निकलेंगी तो शीट से निकलेंगी और इन्फिनाइट तक जाएंगी। तो देखो ये तो आपकी शीट से ही निकल रही है ना, मतलब वो इस रीजन में तो हो नहीं सकती क्योंकि वो तो इसी शीट से निकल रही है, तो वो तो यहां से लेके पूरा इन्फिनाइट तक जाएगी, ये ऐसे। तो ये सेकंड लाइन नहीं होगी। थर्ड की बात करते हैं, थर्ड तो है, फोर्थ की बात करते हैं। मैंने क्या बोला, जब शीट पर एंड होगी तो बोल ही दिया ना शीट पर एंड होगी, तो ये तो शीट पर क्या हो रही है, एंड हो रही है, इन्फिनाइट से आ रही होगी और शीट पर एंड हो जा रही होगी, तो ये लाइन का भी कंसेप्ट नहीं आएगा, ठीक है। गोल गोल नहीं घूमना है, आराम से समझना है। तो अब देखो ये और ये, तो शीट चार्ज के लिए आपको याद होगा हम लोगों ने फॉर्मूला निकाला हुआ है Electric field का, हम वो वैल्यू लिख लेते हैं यहां पर साइड में पहले। आप देखो यहां मैं लिख देता हूं, जो शीट चार्ज के लिए हमने कैलकुलेट किया था formula rho S upon two epsilon naught लिख लो, क्योंकि कहीं भी आपको मीडियम गिवन नहीं है तो फ्री स्पेस ले लो आप। ये आपका फॉर्मूला था। और देखो यहां पर अगर आपको याद हो थ्योरी तो फिर आप डायरेक्शन में कंफ्यूज नहीं होगे। वहां पर थ्योरी मैंने z equal to zero plane लिया था। बेसिकली मैंने आपको बोला था z equal to zero means z constant है, ऐसा प्लेन मैंने लिया था। तो डायरेक्शन क्या लिखा था, ए जेड। मैंने क्या बोला था, अगर आप थ्योरी वापस से जाकर देखो एप्लीकेशन वाली, शीट चार्ज वाली, मैंने बोला था sheet of uniform charge rho S coulomb per metre square lies at z equal to zero plane. यहां पर क्या है, lies at x equal to zero plane और lies at x, x equal to five plane, मतलब x इक्वल टू कांस्टेंट पे। तो इसका मतलब डायरेक्शन यहां पे क्या होगा, ए एक्स होगा, ठीक है। तो ये आपका फॉर्मूला है जो आपको आता है। तो आप देख लो यहां पर, यहां पर कितनी बार चीजें आ रही हैं, एक बार और दो बार। देखो ये वाला है और ये वाला है। तो अब एक और पॉइंट है, ये पूरा का पूरा एक्स डायरेक्शन है ना, ये वाला क्या होगा प्लस ए एक्स और ये वाला क्या होगा माइनस ए एक्स। तो यहां पर आप क्या करोगे देखो, आप जब ये वाली लाइन की बात करते हो आप तो डायरेक्शन क्या होगा माइनस ए एक्स, ये वाली लाइन है ना, और थर्ड वाली भी थी, थर्ड वाली जब ऐसे जा रही होगी तो डायरेक्शन क्या होगा प्लस ए एक्स। तो आप खुद सोचो ना, रो एस की वैल्यू तो दोनों के लिए अब टेन टेन ही है, क्योंकि आपने माइनस साइन को एडजस्ट कर दिया था, तो रो एस तो टेन है, ये ध्यान रखना, उसके लिए वरी नहीं करना। एप्सिलॉन नॉट 8.854 इंटू टेन की पावर माइनस ट्वेल्व, उसके लिए भी वरी नहीं करना, टू उसके लिए तो वरी करना ही नहीं है। तो यहां पर अब देखो आंसर क्या होगा, x लेस देन जीरो पर ये हो जाएगा रो एस, रो एस टेन है वो पुट नहीं कर रहा मैं, टू एप्सिलॉन नॉट, इसके कारण अगर लिखूं तो क्या होगा माइनस ए एक्स, और अगर इसके कारण लिखूं थर्ड वाली के कारण तो कितना हो जाएगा प्लस ए एक्स, आंसर क्या हो जाएगा जीरो। ये आपको दिख गया, एक डायरेक्शन था प्लस ए एक्स, एक था माइनस ए एक्स। जिन लोग को अभी भी नहीं समझ में आया होगा ना कि कौन कौन सी लाइन अफेक्ट करेगी, केस टू भी तो है, केस थ्री भी तो है, सेम चीज रिपीट करने वाला हूं। जिनको समझ में आ गया पॉज करो और आंसर निकालो और फाइनल आंसर को चेक करो लास्ट में जाकर, टाइम वेस्ट बिल्कुल नहीं करना। अब देखो यहां पर अगर zero to x to five को देखोगे, देखो क्या होगा, zero to x to five, यहां पर अब अगर आप समझोगे तो टोटल फिर से एक दो तीन चार, चार है हमारे पास। तो आप देखो ये शीट है, मैंने क्या बोला, जब शीट से निकलेगी तो पूरा इन्फिनाइट तक जाएगी दोनों तरफ, तो ये लाइन तो शीट से ही निकल रही है, ये कहां तक चले जाएगी माइनस इन्फिनाइट तक, तो इसका यहां होने का कोई चांस नहीं। इसको देखो, ये वाली को, ये आपकी शीट से निकल रही है पूरी प्लस इन्फिनाइट तक जाएगी, तो इसको तो क्रॉस करके ही जाएगी ना, तो ये आपकी यहां होगी सेकंड वाली। थर्ड वाली को देखो, ये आपकी शीट पे एंड हो रही है, मैंने क्या बोला, कोई शीट पे एंड हो रहा हो तो पूरा माइनस इन्फिनाइट से लेकर शीट पे एंड हो रहा होगा, रास्ते में चाहे कितनी भी शीट आ जाए सबको क्रॉस करते हुए आएगा वो ना, ठीक है। एंड हो रहा होगा तो इन्फिनाइट तक, और अगर निकल रहा होगा तो भी इन्फिनाइट तक, जैसा भी हो इन्फिनाइट तक, बस इस पॉइंट को ध्यान रखो, ठीक है। तो ये जो है ये माइनस इन्फिनाइट से आ रहा था, तो इस रीजन में ये भी रहेगा। अब देखो इसको, ये भी आपका शीट पे एंड हो रहा है, मतलब प्लस इंफिनिटी से आ रहा होगा और शीट पे एंड हो रहा है, एंड, इसका मतलब यहां रहने का कोई चांस नहीं है। तो फोर्थ वाली लाइन भी नहीं होगी और ये वाली लाइन भी नहीं होगी, सेकंड और थर्ड वाली होंगी। अब यहां पर खास बात क्या हुई, पिछले केस में जो जो थी ना दोनों का डायरेक्शन अपोजिट था, यहां पर देखो दोनों का ही सेम है, इसका भी ऐसा और इसका भी ऐसा, दोनों का ही प्लस ए एक्स है। तो इस रीजन में आंसर क्या हो जाएगा, Rho S upon two epsilon naught A X plus rho S upon two epsilon naught A X. तो आंसर आप लिख दोगे rho S upon epsilon naught A X. Rho S की वैल्यू पता है, पुट कर लेना 10 nanocoulomb per metre square, epsilon naught put कर लेना 8.854 इंटू टेन की पावर माइनस ट्वेल्व, या अभी तो समझ चुके हो तो ऐसी लीव कर देना, ठीक है। अब देखो इसको समझो, x ग्रेटर देन 5, इस पे क्या होगा? अब तीसरी बार सेम चीज रिपीट कर रहा हूं, यहां पर देखो कौन कौन सी लाइन आएगी। देखो ये, ये फोर्थ वाली, ये तो इन्फिनाइट से ही आ रही है ना, तो इसको तो क्रॉस करके आएगी, मतलब ये वाली होगी। ये वाली देखो जो थर्ड वाली है, 1 2 3 4, जो थर्ड वाली है वो शीट पर एंड हो रही है, तो जब शीट पे ही एंड हो गई तो यहां कैसे आएगी, सवाल ही नहीं उठता। अच्छा, फर्स्ट वाली को पहले देखते हैं। फर्स्ट वाली क्या है, शीट से निकल रही है और लेफ्ट साइड जा रही है, सवाल ही नहीं उठता, जब लेफ्ट साइड जा रही तो यहां आ जाए। सेकंड वाली को देखो, ये भी शीट से निकल रही है और मैंने क्या बोला, शीट से जब निकलेगी तो कहां तक जाएगी, इन्फिनाइट तक, रास्ते में हजारों दीवारें आए, सबको क्रॉस करके जाएंगी। तो जब ये वाली आपकी आगे बढ़ेगी तो ये वाली कहां तक चले जाएगी आपकी, ये वाली आपकी चले जाएगी पूरी इन्फिनाइट तक, ठीक है। कंफ्यूज नहीं होना है, जो ये वाली लाइन है ना वो इस वाली शीट के कारण है, और जो ये वाली शीट है उसके कारण ये दो लाइन है, इस पे ये दोनों एंड हो रही हैं, लेकिन जो ये शीट से लाइन निकल रही है ना वो अपना पूरा जाएगी इन्फिनाइट इन्फिनाइट तक, उसको इस शीट से कोई लेना देना नहीं है, इस बात को ध्यान रखना। तो यहां पर दोनों लाइन एंड हुई, यहां से दोनों लाइन निकली इंफिनिटी तक, यहां पर जो दोनों लाइन एंड हुई वो इन्फिनाइट से आई थी, यहां से जो दोनों लाइन निकली वो इन्फिनाइट तक जाएंगी। तो ये यहां से निकली, इसका कोई चांस नहीं है यहां होने का, ये यहां से निकली इन्फिनाइट तक जाने वाली है, तो ये यहां पर होगी सेकंड वाली। थर्ड वाली देखो, ये शीट पर एंड हो रही है, इसका कोई चांस ही नहीं है यहां पर होने का। और फोर्थ वाली आप बोल सकते हो शीट पे ही एंड हो रही है, लेकिन वो कहां से आ रही है, वो इन्फिनाइट से आ रही है, तो फोर्थ वाली भी होगी। इसका मतलब सेकंड वाली होगी और फोर्थ वाली होगी। सेकंड वाले का डायरेक्शन देखो प्लस ए एक्स है, फोर्थ वाले का माइनस ए एक्स है, क्या हो जाएगा, जीरो। तो ई का आंसर हो जाएगा rho S upon two epsilon naught A X और plus rho S two epsilon naught minus A X. तो ये आपका फाइनल आंसर हो जाएगा फाइंड ई एवरीवेयर का। यहां पर जीरो, यहां पर कुछ आंसर मिला और यहां पर वापस से जीरो मिल गया। क्लियर हो गया अच्छे से। तो ये आपके यहां पर दो प्रॉब्लम थे, एक्चुअल में काफी लंबा चला गया। आ, तो जो बाकी की प्रॉब्लम्स है ना, और भी प्रॉब्लम्स हैं, वो हम नेक्स्ट लेक्चर में कवर करेंगे। तो आज के लेक्चर में इतना ही, थैंक यू।